अथ्रिया काल मेहां चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हो अमरत परसार अमरत परसार दे दर्शकाना बहुत बहुत स्वागत है शर्चा हदीन मुद्दा के बठेंडे दी सीट जितों के दो अरी हरसी मुरत कौर मेंबर पार्लिमेंट बांड चकी है श्रोमनिय काली दल सरदार चवीदियां चोना विच उसनों मुड़क स्रोमनिय काली दल दा कैंडिडेट बना के उतारिया गया है उसले ही सारा कुछ देखन विचे ठीक ठाक नहीं लगदा क्योंके सब तों बड़ा जो चैलेंज पैदा हुया वो पार्टी दे अंदरों ही हो गया सरदार सिंग बादल जी दे बड़े निजदी की सान न ते उना दी छतर शाया ही चोना भी जिद्दे रे मंत्री भी बने ते राजशावच भी गए उना ने इवे लगदा के भी बीजेपी जान दा पका फैसला किता हुया चाहे वो अनौंस नहीं कर रहे और एसे सिल्सले वेच व जो अपनी श्यासी वरासता है ओदा सेरा जा ओदा ताज अपनी नो परम पाल को और सिद्धु जी जो के आई है साफी सारान उना दे सिर्ते रखना चांदे यां गुर्परीद सिंग मलूका जी उना दे हास्बेंड यां वो भी श्यासी तोड़ते काफी सरगर्मान और परियान जा ए मलूका जी खास ए देखन नूँ आ रहा है के जेकर परम पाल कोर जी सिद्धु जो के आई हैस तो रिजाइन कर देता हुना ने उना दर रिजाइन एक दो दिन अज कबूल हो जाएगा ओगर कैंडिडेट बन दे हैं बीजेपी दे ताँ ए जो भठिंडिया पारलीमेंट कॉंसीचुएंसी है दोजार जवीदियां चोना बड़ी दिल्चसप फाइट बन जाएगी ये भी खबर है के सरदार बलकौर सिंग जी सिद्धु मूसे वाले दे पिता जी कांगरस दी टेकट तों बठेंडे तों अलेक्शन लाड़ सक देयां अगर ओवी उटां कितों मिलन गियां कितों नहीं मिलन गियां ए जिस वेले सारे कैंडिडेट तांदे ना पस्ट रूपी सामने आ जानगे ताहीं पता है क्योंके एथों आल्रेडी गुर्मीद सिंग खुडियां जी जिनने सरदार परकार सिंग बादल नूं हराया है ते जिन्दगी पहली बरी सरकार परकार सिंग बादल एनी बुरह तरह हारे उना दा नाम ही आम आदमी पार्टी वलो चल रहा है फिर परफैसर बिलविंदर कोर जी नूं भी क्या जा रहा है के भी तुसी भी त्यार रो अमर जी सिंग मैता ये आम आज भी पार्टी देते हैं समझने वाली गाला है वो ये है कि जेकर परमपाल को और सिद्धु और सिम्रत कोर दे वृद चोंड च उतर दे हन जड़ा के सबामना बहुत लग रही है जाए जो मलुका जी हन वो बार बार के जाने आन के निजी कारना तो कीता है जाए पर जो कंसोवा निकल रही हन ओ ए है के सरदार सकंदर सी मलुका जी खुद भी बीजेपी जाएन करन दी त्यारी विच जान अते होनो टेलीफोन भी बांद रख देयान अते सखबीर नो मिल्दे गिल्दे भी काटान सो ए जो उना दी सोच विच परवरतन आया है इमें लगदा है सखबीर सिंग बादल तो श्रोमनी अकाली दाल पार्टी जेड़ी है ओ ठीक तरह संबल नी रही और उदी जेड़ी क अरगटान ही रहे इसलिए ओ देतों थोड़े थोड़े नराजन कहीं बहुत ज़्यदा नराजन पार्टी दे अंदर जेड़ी है एक तरह दी निराशा भी है जदों दा सिकिंदर सिंग मलूक का दी नू परमपाल कोर सिद्धूरा ने अपना रजाइन दी चिठी दे दी ग चल रही है जिस सदका के सुखवीर सिंग बादल की ओ अपनी तरंपत नीदी सीट भी बचा सकंगे या नहीं रोज पर तो उनना ने ना लडंदा फैसला लिया है चाहे बहना उनना ने यह लगाया है कि मैं सारे पन्याब भी सारियां सिट्टां ते परचार करना है पर यह कोई बोता तुक नी रहा समय दी स्यासत नाल मेच या नहीं खा रहा क्योंकि उनना नो डारा है कि भी जे कर ओ फिरोज पुर्तों सीट हार गे ता उनना दी लीडर्शिप नो पार्टी दे अंदरों भी चैलेंज हो जूगा अते पार्टी नो एमें लगूगा कि आप ही नह जित सक दे ये बाकी कैंडिडेट्स नो कि में जतान गे इसी परकार हून जे कर हर सिम्रत कोर नो जो सब पास हो चैलेंज कठे हो रहां अते उनना उपर कहीं परकार दे दोश भी आन के उनना ने बीजे पीच रह के पजाब दा कोई स्वार्या ने उनना ने अपने परवार दाइस वार्या और जो उनना दे बिजनस इंट्रेस्ट्री उना वाल उनना ने जैदा त्यान दिता सुखवीर सिंग बादल ने और जा उनना दे चेड़े साला साब हैं बिक्रम जीठिया जी उनना ने भी अपने किसम दी अजेही स्यासत खेड़ी जेड़ी के बहुत ही मारल ग्रोंड ते स्रुमनी अकाली दाल दे लीडरा नो सोब दी नी उनना पर बड़ा सीरियस चार जाए चिट्टे दा जिदेच के उनना दी जमान तो ही ओ कहीं मीने जेल च भी रहे अते ओ केस दाले ने पटारा नहीं हो रहा क्योंके मालवे विच चिटे नाल कहीं सैंकने मोता हो चुकियां सुखवीर बादल भी एस दा जवाब नहीं दे सकंगे सो ये दे उल्ट जो एक होर गल देखन चारी है के बीजेपी दे कैंडिडेट्स नू पिंडा मले पिंडा च भड़न नहीं देंगे उदा कारण ये है क्यों ये कैंदे हैं जे कर तुसी सानू दिलीज नहीं बढ़न देंदे असी तवानू अपने पिंडा बेच नहीं बढ सता है कोई इनी है नहीं चाहे हो कैंडिडेट बड़े नामी सिख भी लब ले नूना ने और सिखां बिच बहुत सारे अजे पी लीडर हान जो के है चाहे सिखां उनननों एस गल दी पामे समझ भी होवे के सिखां दी तार्मक विचार तारा अते बीजेपी दी हिंदू हिं उदेनल मेल नहीं खांदी उदेनल उदा सिख्धा टक्राव है क्योंके जो कुछ साड़ी पहली पाजशाई गुरु नानक देव जी ने जो विचारता रहा उनना दी बाणी मिच दर्ज है जे उदेते नजर मारिये तां फेर असी कि मैं कह सकते हैं के बीजेपी नाल सिंग बादल ने ओदे जो उनानू लाब होया वे होया के ओ पांजवारी मुख मंतरी बने उना दा बेटा बने याट डिप्टी चीफ मुनिस्टर रते उना दे नू केंदर चे बनगी कैबिनेंट मिंत्री और उना दा जो सुख्वीर सिंग बादल दा साल है उनू भी पज सुख्वीर बादल दी सिरफ लीडर्शिप ही नहीं एट स्टेक उदा फ्यूचर भी ते अकाली दल बादल दा फ्यूचर भी एट स्टेक है तोड़े सामने है के श्रोमनी अकाली दल ना ता एंडिया दा हिस्सा है ते ना ही ओ इंडिया अलाइंस जिस विच के अठाई पा के देश दी नैशनल लेवल ते जो संगठन बनें चाहिए ओ एंडिया चाहिए इडिया एलाइंस है उन्हा ने श्रोमनी अकाली दल बादल नूँ मू लान तो गुरेज कीता तुसी देख सकते हूं के एंडिया ने भी इना नूँ चाहरा नहीं पाया नहीं ते सुखबीर स जिंग बादल तां बड़ी देर दी मिंता कर रहे सी के बीजेपी ते अकाली दल दा अलाइंस हो जाए पुराणा जो छबी साल चलिया और किसाना दी मुमट करके वो तुट गया ओ मुड रवाइव हो जाए नहीं हो रहा क्योंके बीजेपी जेडिये ओ इना नो मत्य नहीं चान दी जडी सपष्ट गल है क्योंके देश दे परदान मंत्री जीनों ऐन लगदा है के श्रोमणी अकाली दल बादल ने जदों उना दा किसानना दे तिन बिल्लां ते ओ सीरियस क्राइसिज विच संता अकाली दल ने उना नुचाड के उना दी पिठ विच छुरा मारे है तो होन अकला अकाली दल पन्याब बिच की करेगा क्योंके जेडी नान सिख वोट जाज असी एक है लिए भी शेरांदी हिंदू वोट बीजी पी नुच पैंदी सी या ते बीजेपी अलाइंस विच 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 वोट नुच पुगता दें दी सी होन ओ वोटना नहीं पैन क्योंके जेडी असेंबली अलेक्शन होई दोजार वीच उदे विच तुसी देख्या फर्वरी दोजार वीद या लेक्शना में सिरफ तिन सीटा रहे गिया चाहे होन कोशिश कीती गिये एक माफी दावी छत्री क्रेट कीती गिये कैमाफलाब कीता गया क्या अपनियां ग जाने औं जाने जो भी गलतियां होई यां गलतियां ते दसियां नहीं अकाल तक तो भी माफी नहीं मंगी सौ ए जो सारा कुछ बात हो गया हूं स्रोमणी अकाली पज़ाब विच पुलिटिकली सब तों कमजोर पार्टी लग रही है। इदे न आल ही लग दी जैडी पार्टी है ओ है पार्टी जन्ता पार्टी उन्हां दी भी बड़ी खसता हालत है चाहिए उन्हां ने पठेआलेतों कांग्रस दी दल बदलू पर नीद को नूँ टिकट दे दी थी है वो थो तिनवारी जिते हैं पर बीजेपी दी टिकट थे की ओ जित सकंगे क्योंके कांग्रस ने तरंबीर गांधी जो के सोशल वर्कर भी आन एमपी भी रह चुके आन और ओ अपनी अनकनाल जीन वाले मांदार नेता हन उनना ने जदों देख्या के आम आदमी पार्टी विच उनना नो पूरा मान सिदकार नी मिल रहा जे मेंबर अपरलिमेंट उननने आम आदमी च्छड़ ती पार्टी तेन साल हो गए उनननू च्छड़यां और उननने उस तो बाद आम आदमी पार्टी दा वरोध भी कीता कहीं था हीं स्ट्रेटमेंट आं भी दि चौन नहीं जित सक दी ता उस तो बाद एजडी पैलस दी बादशाहां दी जो पॉलिटिक्स है उस दा कुछ समय ले यानत हो जाएगा चाहे के कैप्टन अमरिंदर सिंग नो जो बीजेपी दी नैशनल अग्जेक्टिव दी अग्जेक्टिव है उदा मेंबर बनाया गया उ हो मीनिंगलेस है क्योंके देश दे परदानमंदरी नरिंदर मोदी जी सब फैसले आप ही लेंदेयान बाकियाने ते सेरी ये लाना होंदा है उदे बीज कोई डिसकॉशन नहीं होंदी कोई योगदान नहीं होंदा होने ते कले कर रहे हैं के भी एजो बठिंडे दी सीट है एश रोमनी अकाली दाल लेई एक वकार दा मसला है तुखवीर ली परसनली एक चैलेंज है चुणोती है के जेकर ओस दी तरमपतनी हर सिम्रत को और एश सीट नो बचा नहीं सक दी ताँ फिर ओस दा की हाल होईगा तो एस कंटेस्ट विच बीबी परमकाल सिद्धू दा उत्थों जो चोणा लड़न दा बठिंडे पार्लीमेंट कांसिच्वेंसी तों जो खबरां आ रियान एक खत्रे दी कंटी है सरदार सकवीर सिंग बादल नो एश सीट हार गे ताँ फिर उस्तोबाद उना दी लीडर नो पार्टी दे अंदरू मुड़ चणोतियां होण गया चाय उना ने बड़े लीडर जो प्राणे सिनातनी सन उना नो पार्टी चले आंदा दिल्ली तों जीके सेंग और इद्दाइं सरना ब्रदर्स पंजाब तों उना ने सुखदेव सिंग टीड से दी जो श्रोम्निय भी वापस ले आंदा उना दे बेटे ने भी जाइन कर लिए तो संगरूरतों केंडिडेट भी हों गे प्रविंदर सिंग टीड सा और इद्रों बीपी जगीर कोरनू भी वापस ले आंदा उना ने तो बीपी जगीर कोल चाय वापस आगे इन पर वो हले इनने एक्टिव दो तो उप्रों चोना हों ते लीडर वदेश्यां को मन चले जान तुसी वदेश्यां को मन आले लीडरां दी मान सकता नूं समझ सकते हो क्योंकि चोना ता स्यासी लीडरां ले एक बड़ा वड़ा सब्सक्राइब करने पहली थ्रेट है एस ने सुक्वीर बादल दी जड़ी लीडर्शिप है उसनों फेर एक चणोती दे देती है सिकंदर सिंग मलुका दे परवार ने और उना दा जड़ा बेटा है गुरु ब्रीद सिंग मलुका ना ओ एस मुद्दे ते ना कर देन के उना दी तरंपत नी परंपाल को रसिद्धू बठेंटे तो चोन लाड़ रही है बीजेपी नू जाइन कार रही है अते ना ही हो हां कर देन सब ने चुपी ठाणी होई है जेकर ओ बीजेपी बीच नहीं जारी ता फेर उना नू हट कहना चाहिए के भी नहीं जी हो जी कोई गाल नहीं ओ क्रोगी कोई प्रवारक कारना कारके दस देन के आई आस तो रजाइन किता है और आज साब का मंत्री जगदीश सेंग आपसा जानगे उना दी सुखवीर नाल गालबात भी हो गई है ते उना ने एगरी तां कर लिया पर पता यह लगा है कि उना ने कुछ कंडीशना ते नहीं कह सकते पर उना ने कोई तिन गल्ला मनाणियान सरदार सुखवीर सिंग बादल उना ने आपने तक पूरा रख्या होया गुप्त रख्या होया ओतां अज जदों साड़े चार बजे उना दे कार सुखवीर सिंग बादल जानगे तो उना दी बान टू वान जो अंदर गुप्त मीटिंग होएगी उदे बेचो तिन कंडीशना कह लिए कुछ कह लिए और रखनगे आपनियां जेक कर उना दियां एक कंडीशना सुखवीर सिंग बादल सभी कारन करनगे तां वो उना दी पार्टी जान करनगे नहीं ते हो सकता है वो ना ही जान करन पर उना दा जड़ा पेटा तां आलरेडी सुखवीर सिंग बादल दी पार्टी नालकुम दा फिर दा उना दे प्रोग्राम माच जानदा है इस तो ए लगदा के गर्चा साब ना भी आन ता उना दा जड़ा सुपुतर है ओ ता शिरोमनी अकाली दाल बादल विच ही जाएगा अनूसमेंट हो जाएगी अज शाम तक सारे जो पलेखे न दूर हो जानगे तो कलीर हो जानगे तो एस चर्चा नो मैं थे समाब्द करदां उमीद करदां के भी तो आनूए चर्चा पसानदा ही होएगी तुसी एस नो अपने सबनियानाल दोस्तानाल सांजी करो जेकर तुसी एस चैनल नो होंते करन सब्सक्राइब नहीं किता मेरी आप जिन गुजारश है के इस नो सब्स करो इस नो लाइक करो और इस दी बैल आइकन कंटी जरूर दबाओ ताँ जो वीडियो सिद्धी तानों सब तों पहले मिले तनवाद साथ स्रिया का